ते स्वागता जी तो आड़ा सारेयंदा सारेयनू प्यारपरी सती शरी आकाल अज आपकारएं जी जब जी सहब टे नाल-नाल श्रीगृू नाण्गदेव जीवन अते उना दिया बाकी बाणियां दे नाल सबंदत कोज प्रेशन करांगी इंगर जुदा पहला प्रेशन प्र अवाज आ रही है ठीक है जी मैं हुन इसी तरह ये वीडियो बनोनी शुरू कर देती थोड़ा जात उसी बर्दास्ट कर लेना पंजाबी अध्यात्मिक सहते मुख उस रहेगी हैं यान श्री गुरु नानक देव जी 1475 शे साल दी उमर वेच गुरु नानक देव जीनू किस क इस्टेत है शुल्तान पुर जिते सवेरे शुरु नानक देव जी इश्णाल कर दे सी कि पर अपना नाम जब दे तेस्तों बाद सुल्तान पुर लोधी देवेच्च जो मोधी खाना सी गा उते अपना कम कर देसे दफतर देवेच्च जो लिखा पड़ी दा कम आ गुरु औरनाणग देव जी करतें सिंग गुर्णाणग दियां अदासियां दा समा फटोड़ा ज़ा अलाग अलाग मिलनकी आए मिलनकी 1 आए 5 1 एक विर्वाम्नल keבश में दंडर्रसों सर्व पंदर्रासों 1 चाहिं भी तक बेर अधियोते इस समय है गुरू नार्ट को ऍलियों पीपति सारहीं पर आपपा इन याद कर सकते हैं कि यूपन करनियां देके पुछा जा सकता है केड़ी बॉनानक देव जी नहीं जब जी असादीवार माज दीवार मुलार दीवार दक्कनि ऑंकार स्गोस्त développरा마 तखारी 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 दिनी घुश्य गुरू अर्जन देव जी जी आप्रमानिक बानी बानी सद्गोस्ट दी रचना किते होई एह होई अचल बटाला नाथा जोगियां दे नाल गुरु नानक देव जी वारता लाप होई ता ए बानियां जी सद्गोस्ट ते ए बानी है बादिक रचना ठीक है इस दे विचो नानू समझाया गया बादिक ता तैसे बानी में विच्च जब जी साया बानी दी रचना गुरु नानक देव जी दे जीवन दे केड़े समेना सबंदत है यह दोने ही प्रेशना जेड़े एक उसी मेरे मताबक ना करना ठीक है क्योंकि मैंनों अपने आप उपर पूरा जगीनी के दोने प्रेशना यह दोना प्रेशना दस उकतरा जड़ा एस प्रेशन दस उतर तो अडेली लब के लह हो दा पहला पाइस प्रेशन नूँ पढ़ दे है ठीक है फिर अपा इस उपर चर्चा कर दें कि प्रेशन समझना क्यों जरू लिए जब जी साय बानी दी रचना इथिपा किता के गुर आसादी वारता मेरे त्यार वेच्चा के पच्छमदी उदासी समय उस दी रचना होई कई बार मैं सुने हैं ठीक है मतलब सिर्फ दास रहे हैं तो अनू मैं कर लई ही नहीं कह रहा है कि तुसी एक करो एक पड़ो ए बानी अलग अलग तामा उते उचारी गई कही जंदी है मतलब क्या जंदा के जगी से बानी अलग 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 थामा उते उचारी गई है ते है भी उचारी गई काफी अलग अलग जगा उपर ठीक है जे कर अलग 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 जगा उपर उचारी गई है बानी ता फिर अदासिया दे विच्छी गुरुनाणक देव जी अलग लग अप्रेशन कट्टिया थे बाद एक प्रेशन तो बाद मैंनों यह सही लगन लागिया पहला मैंनों यह सही लाग रहा सी ठीक है फिला हाल तुसी एसनों मन्ने के चलना कर लेना जिनना चर्ट वानू ए मटेरियाल मतलब इना प्रेशना दा सही उत्तर नहीं मिलदा ते कोश्र नहीं कि ही चर्टा करांगे जिननी सनु विशे देनाल जोटन देली सहाई होगी गुर्णानक देव जी बाणी किने रागा वेच्छ है उन्नी रागा देवेच्छ सेद्गोस्ट बाणी बाबा नानक है ए बहुत करचना नाथा जोगिया नाल सबंधता है जहां आ सजदा अचल बचछ देनाल सबंधत जा आ असा दी वार्दियां जडिया पौडियां ओना धी गेंती किन्या जिरती चोब्रामि उदकर,फक्ष ए प्रभु, पुछ भी जाता कि रामा लुक चृलCl,ब्रामा बहुत है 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 इस विच्छ है प्रभु प्रेम अर्जन देव जी दा लम जिए उपदे्श आत्मिक तोने ही प्रिश्नयां जुड़े याद रखना मोलनक्देव जी दा लृत वहुं general फ्रेमीर अत्म कुलंक्यां होग मैं आत्मिक k Corda पन्जाबि आपपवाव कर रहां ठीक्प हार एक बानी दे वेचे अलग-लग तरह दी पाशा दा प्रवाव है गुरनानक देव जी दी जो पंजाबी उपर thrive झा लेंदी दा प्रवाव है ओर भी बहुत सारे प्रवाव है गुरनानक देव जी दी जो पंजाबी है बबबा फ्रीद जिनी ठेट ते शुद पंजबी नहीं इते मेरा दसना फर्ज बंद है कि बबबा फ्रीद सिर्फ पंजब दे लोका नू संबोधन कर रहे हैं इस करके उन्हान दी पंजबी है जो जाधा शुद ते ठेट है पर गुर्णानक देव जी सिर्फ पंजाब दे लोका नो नी पूरे पार्थ वासिया नो अपनी बानी देखे गया ठीक है इस करके उन्ना ने उस तरह दी पार्थ दे इस्तमाल किता जिस नो बहुत गेंती देवे पूरे पार्थ वासिया जड़े ओसमे कि समझ सकते थी डहीं बाकी गुर्णानक देवजी जी नो ज़ादा तरह पार्थ दे लोकां पार्थ दे लोकां तो बार भी उना इक उदासियां सम endless मेल हंदा रेया ते उन्हा दी पाशा देवेच जो बहु बहु पाशा जड़ियां दी रंग तसनों मिल दीया ठीक है बस याद रखना गुरु नानग देव जी बबबा फ्रीव जिन्नी शोद ते ठेट पंजाब दी वरतों नहीं कर रहे अगला प्रेशन जी गुरु नानग देव जी दुवरा लिखी आरती किस राग विच है इस दा राग है जी तनासरी राग ठीक है राग गुरु नानग देव जी दिया सारियां ही बाणियां दे जाद कर लेना कोई भी बाणी दा राग पुच्छा जा सकता है गुर्णाणदेजी दी बानी जैसे आवेग Century की बानी दा है है तलंगड़ाग आरती आप जाद रखना ठीक है गुर्णानक देव जी दिया वारादा मुख रास है इस देविच है जी शांत रास जेस तरह वारादे विच लड़ाई हूं दिया उसे तरह इनना वारादे विच भी मन दे नाल मालनू मारन दे लई थोड़ा बहुत जे इस तरह लड़ाई वाला महाल जास अनू मिल दा वार पर इस देवच जो रास है यह शांत रास है गुर्णानक देव जी ने किस बाणी वच बरमदा सुरूप निच्चत कीता है ठीक है जब जी सहभ देवच ए परमातमा दा जड़ा सुरूप उसनों निच्चत कीता है एक बाणी गुरु गोवे संग जी दिया ओह जब सहभ अप मतलब इसलाम देवच भी काफी बुराइयां जड़ियां आया हो यह सी हिंदू तरम दी तरह गुरु नारक देव जी देव समय इसलाम तरम वच बोल बाला सी तो असब तो असब देवच जड़े लोक फसे होई सी ठीक है परमातमा देबारे लोकानू लग लग तरा जड़ अपने वलों ग्यान दे रहे सी आप सी नड़ाइयां देवच पाई होई सी परमातमा है नई है मतलब बोल बाला इस तरह ना सी ठीक है मतलब जिमें होना परमातमा है नई है लोक लग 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 तो असब देवच लोक फसे होई सी मतलब वैदत तो दूर हो चुके सी लोक इ यह याद रखना तो से जब जी वेच्च किनिया रोहानी मंजलांदा जिकर है यह जी पांच जब जी लिख्या ही मिल दाए सभ नी हुंदा ठीक है नाल कि जब जी बाणी प्रबंद काव है ए प्रेशन नों थोड़ा जाते आंदे नाल करना ठीक है जी नहीं ए प्रेशन मैं इतने लिख्या जब जी प्रबंद काव नहीं क्योंकि अगत जाके फ्रेशन करओंगा जब जी प्रबंद काव है कि यह दोने ही फ्रेशन मिल देया मैं हुआ कुछ रहेat ठीक है नहीं महन दे कि यह प्रबंद कावन नहीं跑 मैं तो्त जब जो 잡्ल पूरा ऊसदा ख्यान रख पूरा क्योंकि गुरु नानक देवगी ने अपनी बानी नो किसे सैतिक गोस्टी विचता पेश नहीं करना सी उलने पसानु अध्यात्मिक ग्यान देन देली बानी रचिया ठीक है किसे शांद शूंतनु भी पावंदी नहीं अपने उपर लई होना ने ठीक है क्योंकि एबा बंधका मंदिय क्योंकि प्रवंद का वलक काफी गोना जड़े जब जी दे सनु न सिल्देयां जब जीदा सार के जंडा है जब जी दा सार है जी मूल मांतर जिसनों क्या जान्दा सिक्ख साधना दी पदती दा कल्मा पुरा गुरुकरांच सहब है जब जी सहब दी व्याख्या ते जब जी सहब दा सार मिल दा सानों मूल मांतर दी विच्च जब जी दी शैली समुच्चे रूप वेच्छ है सूत्रिक शैली है जब जी वेच्च शादहान चाली साड़ा अगला प्रेशना जी जब जी दी शैली गात विशेष्टा की है एस ते वेच्च संखेता संजमते दोहराओ जब जी बाणी कित्ते लिखी गई सी लिखी गई करतारपूर देवेच्च ठीक है एक काफी पड्या लिखिया पाठी है ठीक होँ चर्चा कर रही है ते करतारपुर देवेच्च ए बाणी लिखी जानबारे उन्हाने गल्लवी करी ते एक होर जो आपां त्यान देवेच्च रखनी है कि सब तो जड़ी ओक्खी बाणी है वो जब जी सहब है चाहिए अपनों सोखी लग दीया पंजाबी देवेच्च होनका अर्ना पर गुरु नार्णक देवजी ने लगा मात्रा मादे बहुत सारे परजोगे से बाणी देवेच्च कीते हैं तोढ़ा जाई हुए जे किसे आकरी अक्कष नोश्यारी पहाई जानलिया उस शूलर नाइओ लगा मात्रामादी काफी जादा पर जोग इसे विच्च हो एक प्रेशन उत्र वाला जड़ा फार्मूला ठीक हो भी जब जी सेविच्च मिलदा पहला गुर्णानक देव-जी खोद ही प्रेशन कर दिया कि बंताओ यह कि और तटे पाल ते फिर खोद ही नालदी नालवी उस है तो पेलिएक पर परेगी हुं जब्रीबानी है बोधिक किसी सटीप 14 भींद मांचा प्रदान हुं दर दा किसे संदि ने अने विकष का परखेंी आप समस्नार्त है prison região कुछ घैनल क्रोस नइक किसेम की दिए मठीस करने आध का मुख येश मंस्द्द ad हुआ जिए बाणी है प्रवंद काव ठीक होना पाई प्रस्यी ने लिखा बंप कई प्रभंद काव की देखन To मेरे सावल परबंद कावा जड़ा नहीं किया जा सकता बारी में गुर्णानक देव जी दी बानी है इस दे विच सरोंदी बानी है ठीक है सरोंदी हुंदा मतलब जो बानी नू जो किसे चीज नूसी गा सकते है गाई जानवाली रागबद गुर्णानक देव जी ने बाणी वेच आपने आपनू केस लेंग वेच रख्या है इस्तरी रूप दे वेच रख्या है गुर्णानक देव जी दी बाणी वेच प्रमात्मानू केस रूप वेच रख्या गया है इते तुसी मारद ना कर देना इते रख्या गया पती पती रूप दे वेच्छ रख्या गया सब तो उपर किस नूँट बरbackatch अगला प्रेश्शन जी जब जी वेच्च सब्तों ऊपर किस नूँबन्यां गया है इसे तरह मृठ डृबध सी पूरा ऊचानर या उसे पूरा है उचार लिए पर मात्मा वेधार लंढे जीए जो है ओम ओम ठीक है ऑपन सदुनेर मेची वेच पर्कि आफ़द हिंदुसी जो सोच देख Mun अवथार तर्क हों अलग लग करके इस तरह जोड गांता ओव नो जोड दता पर्मानि नाल आन विशनु नाल ते मानों महादेव देनाल जोड पर गुर्णानिक देव जी ने ओम तुनि देनाल आएक विछाल नाल नाने की हाई कि इसाब्द की ता कि जड़ा प्रमात्मा और सर्ब शक्ति माना एक मुकार दे नाल एक लॉन दा उन्हादा मक्सद सीट सनु दसना सी प्रमात्मा दी एक ता बारे कि प्रमात्मा सब जगा मजूद है ठीक है वही सब तो उपर है खुदा शब्द किस पाशा दा शब्द है एहीयर फार्सी पाशा दा शब्द कि खुदा दा अर्थ है खुद लॉन वाला और मतल परमात्मा नाल मिल दा जुल दा ही हो गया जमें परमात्मा गुर्णान देवजी ने लिखिया झाय के मूल मंतर देविच्च जो कि अपने अर्थवी यही अंदा सानू खुद आणवाला खुदा शब्द दे नाल बानी देविच शब्द मिल्दा गुरुबानी देविच सहब ठीक है पता नीमें सही उचार्यां किन नहीं ठीक है यह तुसी जाद रखना खुदा दे नाल मिल्दा जिल्दा शब्द है अगला प्रेशन जी श्री गुरु नाणक देव जी ने किन्य वकारां दा जिकर कित पंज काम क्रोध लोब मो हंकार गुरु नाणक देव जी केडे पंज गुणा दी प्रापती करन दे लई केंदे हन यह तो आनू याद रहें दिया विकार पर तुसी यह याद रिखनेया सत संतोक तीर्ज तर्म ते दया जब जी वेच्चे किन्य रोहानी मंजला दा जीकराया है यह आया पंज जांप पंच खंड पहला है साधा तर्म खंड फे रहुँदा ग्यान हंड शर्म खंड कर्म खंड ते अखीर वेच्ज फिर सच खंड है हिंदू तर्म-धे Ci जगत नों किनने खंड कन्ड अ वन्डू है हिंदू तर्म ते विच जब तिन खंड न वर्च वंडर मंज रं गया जी स्वर्ग लोक मात लोक पताल लोक हिंदू शेटरा वेचे पूरे जग्त दी वंड किस तरह हुई है चोधा पवणादे वेच पूरे जग्त दी वंड की ती गया है सत अकाश सत पताल इसलामतर सार्मा नुषार जग्त किन्य खंटा बेच बंडे होया है चौदा सत्थ अकाश ते सत्थ पताव इसलाम तर्मदे वेची हो गया हिंदू तर्मदे वेची भी हो गया पर है आप ऐसले किता क्योंकि गुरु नान्ग देव जी ने ऐस तरह बांड नहीं किती उन्हाने अंग्यंत ही जड़े अकाश उपर दस सब को जी ही दस्य होया ठीक है ऐसा में मतलवाइनी सैंस ने कोज भी नी कीती ओसमें गुरु नानक देव जी ने चीजा कहिए से पवन गुरु पानी पिता माता तार्त महात शब्द किस गुरु दी रचना है एह है श्री गुरु नानक देव ग्रु ग्राण सहब दी प्रशनोत्री श्री गुरु नाणक देव जीदी केस बाणी विच मिल देहां ये जब जीवेच मिल देहां कि विसे च्यार होई ये वाला जो अपना पहला कीता है मूल मांतर वेच शब्दान ने केड़ी अर्थ है अभेखे वाले अर्थोल ठीक है मतलों भोई व्यांजना जाँ होड़ शक्ति हेठ कम है करने सिर्फ सिदार्ञ सिदार्ञ ही इनल अर्थ लेने चाहिए दिया सानु मूल मांतर दे जो दित्ते कह या अभया शक्ति वाले यह जाल रखना ठीक है अभया शक्ति जड़ी अग्या पकर दे उन्या के जते अर्थ कहत्म हो जाना इस तो अगे उस्तों अग्या नी सदार्न ही अर्थ गुरु नानक देव जी ने सदार्न बानी सदार्न पाशादी वर्टों करके सानु मूझा उन्दी कोश्य कीती है मतलब गुंजलदार गालन नहीं करी मूहल मांतर दे वेच्च गुरु ग्राण सहीव दी केड़ी बानी गागर वेच्च सागर समान है यह है जी जब जी रह सवादनों अंग्रेजी वेच्च की कह दिया ना इसनों बोल दिया मिस्टे सेजम मिस्टे सेजम ठीक है मिरा थोड़ा जा ससा ते ससे पैर वी बिंदी वाला जड़ा ओचार ना मिरा सही नी ठीक है कोश्य भी करना पर जी वे उस तरह मेरी जड़ी मेरा साथ नी दिन दी जब जी वेच्च आये पंच खंडा विच्चों केसनों किरपा खंड भी किया जन्द है मतलब किरपा खंड ठीक है पूरा रारा ही पामांगे अपर किरपा खंड किया जन्द है कर्म खंड मतलब इसे पूरी दी पूरी किरपा हो जन्द है मतलब ठीक है पर मातमाती जग्या मासदा मेना घंडा करमखंड साच शार कांड सा इस तो बात लंदा उसे तह फिर पूरी मतलब लेनी हो जीना परप्रमात्माइत्मावाला जडा मेला हो जान्द दुरि कर्मखंड सा इसनु ड Birds तो बाइंद रखना कर्मखंड क्योंकि इत्थे उन्ना फर्मातमा थे उसनों पौन वाले दा मेल हो जानता है लो अकार्द इसने शुरू हो जानते है ति इस बारे गुर्णानक देव जी ने किया कि जड़े बहादर लोका है सूर बीर लोका उही इस कर्म खंड़ देवेचे निवास कर दे है कि यह चीज कही है डाक्टर जैरा मिश्रा ने नानक बाणी पन्ना थान में देव पर बाकी अपना फिर करते चर्चा करांगे जो परेशन रहे जो लोका है